भाई हम हरियाणा वालों से हाई कमान को क्या तकलीफ है, हाई कमान ये बात बताए। बिल्कुल लवारिस की तरह छोड़ दिया, बस टिकट ले ली, जाओ जी चुनाव लड़ लो।
विपक्ष कहाँ है हरियाणा में?
बिना संगठन के विपक्ष क्या करे? अनुशासनहीनता सर चढ़ के बोल रही है। आज कोई क्या सिस्टम है, कोई कहीं जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है। और ये जो हम आपसे बात कह रहे हैं ना, ये अपना दर्द कह रहे हैं, हम बगावत नहीं हो रहे पार्टी से। हरियाणा के अंदर एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ जितने नेता हैं उनको बिठाओ एक कमरे, बंद करो।
कौन नहीं बना रहा है? जो प्रदेश अध्यक्ष है वो नहीं बना पा रहा है, या ऊपर से परमिशन नहीं है, या कोई टांग अड़ा रहा है?
कि यार ये इकतीस एमएलए लवारिस से पड़े हैं हरियाणा के अंदर, दिल्ली से दस किलोमीटर की दूरी पे, इनका हालचाल पूछ लो। भाजपा सरकार ने मेरे घर की, मेरी माँ का घर तोड़ा। जब तक कांग्रेस में प्रवृत्ति नहीं आएगी, मैं साफ कह रहा हूँ, स्पष्ट कह रहा हूँ आपके चैनल पे, हमारी पार्टी का सरवाइव होना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है।
आपके नेताओं को क्या एहसास नहीं है कि अभी नहीं उठे तो फिर पंजाब जैसा हाल हो जाएगा?
क्या मोदी से ज़्यादा व्यस्त है ये लोग आज की तारीख में?
नमस्कार, मैं आपका मित्र Sarv Mitter. Masla है आज हमारे साथ हरियाणा के Best MLA हैं नीरज शर्मा जी। इस बार इनको विधानसभा में Best MLA के तौर पर चुना गया है। इनके अलावा एक बीजेपी की महिला विधायक हैं निर्मल जी, उनको भी चुना गया है। एक बात बता दूं पहले कि ये Best MLA हमने नहीं चुना है और ना ही आपने चुना है, ये विधानसभा ने चुना है और विधानसभा ये Best MLA चुनती रहती है मौके मौके पर। Best MLA से बात करेंगे हरियाणा के नब्बे एमएलए में से Best MLA चुने गए नीरज शर्मा जी, आप कैसा लग रहा है और क्या क्राइटेरिया होता है कि आपको Best MLA चुना गया हरियाणा में?
नमस्कार जी। देखिए, क्राइटेरिया तो मुझे भी नहीं पता, मैं बेकार आपको झूठ बात बोलूं। ये हमारी विधानसभा की कमेटी है जिसमें माननीय स्पीकर साहब, डिप्टी स्पीकर साहब, नेता प्रतिपक्ष, माननीय मुख्यमंत्री जी, संसदीय कार्य मंत्री जी, डिप्टी सीएम और भी एक दो लोग हैं। ये लोग मिलके चुनते हैं।
हम आपको बता दें फरीदाबाद से विधायक हैं, कांग्रेस के विधायक नीरज शर्मा जी, और इसके अलावा काफी धार्मिक है और कथा भी करते रहते हैं। आप ये बताइए, कांग्रेस से आप हैं, अभी फिलहाल जो ताजा चुनाव नतीजे आए पांच राज्यों के, कांग्रेस को कुछ नहीं मिला पांच राज्यों में, बहुत कम तक सिमट गई है, क्या कहेंगे?
देखो, बड़ा दुख हुआ हमें इस बात का, और दुख हमें इस बात का भी सबसे ज़्यादा हुआ है कि कुछ नहीं मिला वो एक अलग बात है, जो हमारे पास था वो भी चला गया। कि आज कभी-कभी ऐसा लगता है कि जैसे जो स्टेट की लीडरशिप है ना, वो तो मेहनत कर रही है, जो सेंटर की लीडरशिप है ना, उसका या तो कंट्रोल ख़त्म हो गया या उसने बिल्कुल मेहनत करनी ही छोड़ दी।
ओके, ठीक है,
पार्टी क्या चीज़ है, हम इकतीस विधायक चुने। पीछे अक्टूबर में हमारे यहाँ चुनाव हुए थे 2019 में, कुछ महीने बाद झारखंड में हुए थे।
ठीक है।
तो दिल्ली में एक रैली भी थी, मैंने भरी मीटिंग में कही ये बात। मैंने कहा साहब ये हरियाणा के लोग आपको सिर्फ रैलियों में याद आते हैं। हर सेंटर का बड़ा नेता जिस जो भी मीटिंग में मौजूद था उस समय पिचहत्तर परसेंट लोग हर रैली में हरियाणा के आते हैं, हरियाणा के लोग ऐसे हैं, हरियाणा के लोग ऐसे हैं। मैंने कहा साहब जब हरियाणा के लोगों को कुछ देने का टाइम आता है तो आप लोग कहाँ सो जाते हो? भाई हम हरियाणा वालों से हाई कमान को क्या तकलीफ है? हाई कमान ये बात बताए कि जिस दिन हमें टिकट दी, हमें एक बार बुला के हाई कमान ने ये नहीं कहा, हाँ स्टेट के नेताओं ने हमारा ख्याल रखा, नहीं तो हम तो बिल्कुल ही बेघर हो जाते।
अच्छा।
हाँ, चाहे हमारे सीएलपी हों, चाहे पीसीसी हों, चाहे
हम्म।
और बड़े नेता हों या सेंटर में हमारे नेता उन सबने ख्याल रखा हमारा, समय समय पे रखते हैं। परंतु जो एक सेंटर की ताकत चाहिए होती है ना, वो ताकत हमें नहीं मिली। हमारे को सिंबल मिला। अरे आप एक दिन बुला लेते नब्बे के नब्बों को, एक फोटो खिंचाते, हमको जप्पी पाते, हमको आशीर्वाद देते, हमारे अंदर एनर्जी आती, बूस्टअप आता। बिल्कुल लवारिस की तरह छोड़ दिया, बस टिकट ले ली, जाओ जी चुनाव लड़ लो। उसके बाद हम चुनाव जीत के आ गए। अक्टूबर में चुनाव जीते भाई साहब, आज ढाई साल हो गए। हम इकतीस एमएलए के पास एक ऐसी ग्रुप फोटो नहीं है हमारे केंद्रीय नेतृत्व के साथ में कि हम अपने ड्राइंग रूम में दिखा लगा सकें, हम अपने बच्चों को ये कह सकें कि देखो जी हमारे नेता ऐसे दिखते हैं। हम दिन रात
ये हाल है, ये हाल है। अच्छा, आप कह रहे हैं कि हरियाणा का आपका जो है वो तो मेहनत करता है, आपका जो कैडर है, सेंटर वाले नहीं करते। मेरे को लगता है कि हरियाणा वाले भी मेहनत नहीं करते हैं।
नहीं भाई साहब कैसे कह सकते हो, मेहनत नहीं करते तो इकतीस सीट कहाँ से आ जाती? और ये इकतीस
नहीं, नहीं, एक सीट आ गई उसके बाद आप कहाँ हैं, विपक्ष कहाँ है हरियाणा में?
भाई साहब विपक्ष क्या करे, संगठन नहीं है, आज आठ साल हो गए बिना संगठन के विपक्ष क्या करे भाई। ना तो अनुशासनहीनता है, अनुशासनहीनता सर चढ़ के बोल रही है। जबकि मैं तो चाहूंगा हमारी केंद्रीय हाईकमान सुंदरकांड पढ़े पूरा का पूरा, और सुंदरकांड के अंदर जब राम सेतु बन रहा है तो उस समय श्री राम प्रभु को समुद्र रास्ता नहीं देते, वो पूजा अर्चना करते हैं, सब चीज करते हैं। तो अंत में बाबा गोस्वामी तुलसीदास जी क्या लिख के गए हैं, विनय न मानी जल्दी जल जड़ गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब भय बिन होए न प्रीत। आज कोई क्या सिस्टम है, कोई कहीं जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है। बड़े बड़े नेता हमारे मंच पे बैठे हैं। पंजाब को देख लो आप, पहले पंजाब में ये सवाल होना चाहिए भाई साढ़े नौ साल कैप्टन साहब को किसने मुख्यमंत्री बनाया? चार महीने के लिए चले गए, पार्टी छोड़ गए, इतना बड़ा धोखा दे गए पार्टी के संग। उसके बाद बाकी लोग आए, दो महीने के लिए आए, यार चुनाव तक तो डट जाते। आप ये मत सोचो पंजाब कांग्रेस हारी है, भाई साहब हमारे यहाँ के वर्कर का भी दिल टूटा है। और ये जो हम आपसे बात कह रहे हैं ना, ये अपना दर्द कह रहे हैं, हम बगावत नहीं हो रहे पार्टी से, ये दर्द है हमारे दिल का कि आपकी पंजाब में इतनी बुरी स्थिति होगी, आप तमाशा देख रहे हो। भाई अनुशासन प्रियता लाओ, सख्त निर्णय लो। हरियाणा के अंदर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ जितने नेता हैं उनको बिठाओ एक कमरे में, बंद करो, और हाईकमान कहे भाई सबने चलना है इकट्ठे तो चलो, नहीं चलना जो बाहर जाना चाहता है पार्टी से वन टू थ्री हो बाहर। अरे इकतीस से हम पंद्रह पे आएंगे, दस पे आएंगे, कुछ करने जोगे तो होंगे। आज आठ आठ साल हो गए पार्टी का संगठन ना हो, कैसे तो पार्टी है
संगठन कौन नहीं बना रहा या कौन नहीं बनाने देता?
भाई? ये तो हाईकमान को ही तय करना है ना। अगर जो प्रदेश वाले नेता नहीं सब काम कर लेना होता फिर हाईकमान की जरूरत क्या थी, फिर सेंट्रल लीडरशिप की जरूरत क्या थी, फिर तो प्रदेश वाले आपस में बैठ लेते। प्रदेश के नेताओं का सामंजस्य नहीं है, आपस में प्यार नहीं है, होड़ मची हुई है एक दूसरे के प्रति। इसीलिए तो केंद्रीय नेतृत्व की तरफ हम मुंह देखते हैं कि भाई आज आप चार भाई हैं सपोज के लिए, चार भाइयों की आपस में बन जाए तो माँ बाप को बैठने की जरूरत क्या है बीच में? माँ बाप तो इसीलिए बैठते हैं ना भाई, इन चार भाइयों का डिस्प्यूट है, कोई झगड़ा है, किसी का बात से सुलझाएंगे, किसी का डांट से सुलझाएंगे।
तो मतलब बैठ ही नहीं रहे, बैठा ही नहीं रहे।
मुझे तो नहीं लगता था। और होता भी होगा तो भैया जो बड़े बड़े नेता हैं वो जाते होंगे, हम फर्स्ट टाइमर विधायक तो जाते नहीं ऐसे।
जब अशोक तंवर थे हरियाणा कांग्रेस के अध्यक्ष, तब भी संगठन नहीं बन पा रहा था, उनको हटा दिया गया, kumari shelja को लाया गया, अभी भी आपका संगठन नहीं बन पा रहा है। तो क्या कौन नहीं बना रहा है? जो प्रदेश अध्यक्ष है वो नहीं बना पा रहा है, या ऊपर से परमिशन नहीं है, या कोई टांग अड़ा रहा है?
नहीं भाई साहब देखिए, ना तो प्रदेश अध्यक्ष की ऐसी बात है, ना हमारे सीएलपी के, ना अन्य नेताओं की बात है। मैं कहता हूं केंद्रीय नेतृत्व को नजर नहीं आ रहा, उनके पास कोई फाइल, कोई किताब, कोई डेटा ऐसा होगा कि यार ये इकतीस एमएलए लवारिस से पड़े हैं हरियाणा के अंदर, दिल्ली से दस किलोमीटर की दूरी पे, इनका हालचाल पूछ लो, फोटो नहीं खिंचा सकते, हमारे में कोई बीमारी लग गई है कोढ़ की या कोई ऐसी छुआछूत की बीमारी लग गई है कि शायद हम ट्रांसफर कर देंगे दिल्ली के अंदर। हाँ रैलियों में जाएं तो हम अच्छे हैं, वैसे मिले तो हम बहुत बुरे हैं। अरे आप फोन पे ही हालचाल पूछ लो। अरे जो पार्टी छोड़ के जाते हैं, जिन्होंने सारी जिंदगी कांग्रेस के अंदर मलाई चाटी, वो बीमार पड़ जाएं तो हमारे नेताओं के ट्विटर आते हैं, मेरे प्रिय दोस्त बीमार हो गए जल्दी हो। अरे जो अपने हैं उनको तो संभाल लो। हमें भी कोरोना हुआ, हम भी मेदांता में रहे, हम भी जिंदगी मौत का खेल देख के आए। आज हमें Best MLA का अवार्ड मिला, हमें पूरे हरियाणा से बधाई आई, हमें प्रदेश के एक एक नेता ने मुबारकबाद दी, पर्सनली मुबारकबाद दी। बीमारी होती है, आपस में एक दूसरे का हाल चाल पूछते हैं। भाजपा सरकार ने मेरे घर की, मेरी माँ का घर तोड़ा, सब नेता हमारे साथ थे। सेंटर का नेता एक फोन भी नहीं कर सकता कि नीरज शर्मा बहुत अच्छा काम किया तूने, क्या काम किया बेटा, औरों को भी बता, वो भी ऐसा काम करेंगे, पार्टी के अंदर फायदा होगा। तू कैसे रामायण पढ़ता है, तू कैसे राम जी का नाम लेता है। और मैंने विधायक बनने के बाद राम कथा पढ़नी चालू करी कि तू बाकी एमएलए को भी सिखा। राम जी का मुझे यश मिला। मेरे यहाँ तीस दिव्यांगों के नौकरी से निकाल दिया, आपदा को अफसर बनाओ। मैं वहीं फैक्ट्री के गेट पे श्री राम प्रभु की रामायण लेके बैठ गया।
नहीं, मुझे पता है आप मेहनत कर रहे हैं और विधानसभा में भी आप फैक्ट के साथ बोलते हैं। क्या आपकी पार्टी अब विधानसभा जो, जो पंजाब के चुनाव आए हैं, नतीजे आए हैं, क्या उससे सबक लेगी या नहीं लेगी?
भाई मैं तो कहता हूं बिल्कुल लेनी चाहिए, तुरंत स्टेट वाइज दौरा। आज भी लोकसभा चुनाव के लिए तकरीबन सात सौ पचानवे दिन बचे हैं। सात सौ पचानवे दिन कम नहीं होते भाई साहब। निकल जाओ दौरों पे, फिक्स कर लो कि भैया हमने महीने में दो दिन तीन दिन स्टेट हेडक्वार्टर, इंदिरा जी वाला टाइम याद करो, इंदिरा जी कैसे वर्कर के दिल तक घुसती थी, उसकी थाली में से कैसे खाना खाती थी, आम वर्कर जाके उनका हाथ पकड़ लेता था। जब तक कांग्रेस में प्रवृत्ति नहीं आएगी, मैं साफ कह रहा हूं, स्पष्ट कह रहा हूं आपके चैनल पे, हमारी पार्टी का सरवाइव होना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। वर्कर कोई जमीन जायदाद चाह रहा है क्या भाई साहब? आज हम भी आपके माध्यम से कह रहे हैं कि हमारे पास साधन नहीं है वहां तक पहुंचने का, इसलिए आपके माध्यम से कह रहे हैं वर्कर बस यही चाह रहा है हमारी दो मिनट सुन लो, हमारी सुन लो। पता नहीं कहाँ हमारा हाईकमान मस्त हुआ पड़ा, गॉड नोज परमात्मा की।
आपके नेताओं को क्या एहसास नहीं है कि अभी नहीं उठे तो फिर पंजाब जैसा हाल हो जाएगा?
अब मैं क्या कह सकता हूँ भाई साहब कि एहसास है या नहीं है, ये तो देखो उनको खुद आई क्यों होनी चाहिए अपनी कि भाई ढाई साल हो गए, आपके पास कोई रजिस्टर होगा कि भाई टोटल हिंदुस्तान में इकतालीस सौ बीस विधायक हैं सब पार्टियों के, कि भाई हमारे कांग्रेस के कितने विधायक हैं, क्या हमने इन विधायकों से फ़ोन पे बात करी, इनकी कुशल क्षेम ली, इनका बेचारों का जन्मदिन भी आता होगा, घर में कोई सुख दुख भी बढ़ता होगा, ठीक है आप सबकी ब्याह शादियों में नहीं जा सकते हैं, आपका व्यक्तिगत संबंध है, व्यक्तिगत आना जाना है। और तो और छोड़ो भाई साहब, क्या मोदी से ज़्यादा व्यस्त है ये लोग आज की तारीख में? सॉरी मैंने मोदी कह दिया, मोदी जी कहना चाहिए था, देश के प्रधानमंत्री हैं, दूसरे दल के हैं, बात अलग है। अब हमारे हरियाणा में महापौर के चुनाव हुए डायरेक्ट, और खुशकिस्मती से हमारी पार्टी का एक मेयर जीता, पहली बार हमने सिंबल से चुनाव लड़ा, बहुत खुशी की बात थी, हमारा रोम रोम खुश हुआ, हमने भी मदद करी, बीजेपी के सात आठ मेयर जीते। भाई साहब दो तीन दिन बाद वो सारे के सारे मेयर मोदी जी के साथ लंच पे थे, देश के प्रधानमंत्री के संग। आप हमारा जो मेयर जीता है उसके लिए एक फोटो के लिए फुर्सत नहीं है। भाई मेयरों की भी आज संस्था बन गई है, All India Council of Mayors है, वो बेचारे मेयर हमारा जाता होगा, कांग्रेस का वर्कर है, प्रथम नागरिक है, वो कितना डिमोरलाइज होता होगा जब हरियाणा के सारे सारे मेयर मिलकर कहते होंगे तुम मिले अपने सेंट्रल लीडर से, तुम हाईकमांड से मिले, उनका इतना सा चेहरा हो जाता होगा। भाई क्यों नहीं आप बुलाते ऐसे आदमियों को? कोई कम बड़ी बात है क्या भाजपा की सरकार हो, लोगों को पता हो कि भाई अभी सरकार ने चार साल चलना है और वो बच्चा छोटी सी उम्र में मेयर का चुनाव जीत के आ रहा है कांग्रेस पार्टी के सिंबल पे, कांग्रेस का नाम बढ़ा रहा है, कांग्रेस का नाम आगे कर रहा है। तो भैया ये देखो, मैं तो चाहूंगा कि मैं आपके माध्यम से जो बात कह रहा हूं किसी ना किसी तरीके से हमारे हाईकमान तक पहुंचे, और आज जो एआईसीसी में कचरा इकट्ठा हो गया है उस कचरे को साफ करें, काम करने वाले लोगों को, मेहनत कश लोगों को आगे लाएं, और अनुशासनहीनता कहीं भी बर्दाश्त ना हो, भय बिन प्रीत नहीं हो सकती।
अच्छा, हरियाणा के कुछ विधायक ये कहते हैं और हाईकमान से डिमांड भी करते हैं कि हरियाणा के संगठन में बदलाव होना चाहिए, प्रदेश अध्यक्ष को बदला जाना चाहिए।
क्या आप भी उनके साथ हैं? क्या आप भी चाहते हैं कि हरियाणा के संगठन में बदलाव होना चाहिए?
मैं संगठन बनाने के फेवर में हूँ साहब। देखिए, बदलना है, किसको बनाना है, नहीं बनाना है, ये काम है हाई कमांड का, ये मेरा काम नहीं है नीरज शर्मा का। नीरज शर्मा की पावर नहीं है कि मेरे कहने से आप प्रदेश अध्यक्ष बदलेंगे या सीएलपी बदलेंगे या जनरल सेक्रेटरी।
नहीं, आपको वो संगठन पसंद है हरियाणा का या नहीं है?
भाई साहब मैं यही तो बात कह रहा हूँ आपको, आप असली दर्द तो समझो। इन लोगों ने तो राय ले ली सबने, सारे कागज जमा है, एआईसीसी से हरी झंडी नहीं मिल रही। भाई अगर जो कोई आज, आजकल हो क्या गया है, हम देखते हैं जिलाध्यक्ष, ब्लॉक अध्यक्ष appointment all India Congress committee से, प्रदेश कमेटी तो कर ही नहीं रही है अपॉइंटमेंट। रोना तो इसी बात का हो गया, या तो आप प्रदेश को ऑथराइज कर दो कि जी आप कर दो अपॉइंटमेंट। हम देखते हैं ज़्यादातर चिट्ठी आती हैं, नीचे के सी वेणुगोपाल जी के साइन होते हैं, के सी वेणुगोपाल जी हस्ताक्षर करते हैं as a all India Congress committee general secretary organisation. तो हरियाणा की तो आप बात ही मत करो। यही तो मैं आपसे दर्द कह रहा हूँ कि हाई कमान में आज ऐसे आदमी बैठ गए हैं जिनको भाई साहब पता ही नहीं है ज्योग्राफिया, कसम से।
हाईकमान ऐसा क्यों नहीं करता? क्या उनको नहीं है कि हमारी पार्टी आगे बढ़नी चाहिए, हमारी सरकार आनी चाहिए? तो ऐसा क्यों नहीं करता वो हाईकमान?
अब ये तो जी देखो, मेरी किस्मत इतनी अच्छी नहीं है कि मेरी मुलाकात हो। मेरी जिस दिन मुलाकात होगी मैंने तो यही दो तीन हरफी बात करनी है कि जी क्यों तो आप हम इकतीस एम एल ओ से नहीं मिले, और क्यों आपने अपने दरबार खुले नहीं कर रखे, और इसे आई सी सी से में कचरा हटाओ, ये आई सी सी में ऐसे व्यक्ति लगाओ जो जिले में मेहनत करें। अरे पहले नेता होते थे हमारे पास, हम भाई साहब जब चाहे उनका हाथ पकड़ लें, बात कर लें, वो इलाके में घूमते थे, झोला झंडा लेके घूमते थे। आज किसी का कुछ है ही नहीं हिसाब किताब।
कौन है एआईसीसी में, कौन कौन कचरा है?
अब भाई साहब देखो, कचरा एक तो है नहीं है, कहीं है, मैं सबके लिए तुम्हें कैसे कह दूं, मैंने तो अपॉइंट करे नहीं है। और ये तो देखिए मैं अपने घर में चार आदमी रख रहा हूँ, ये तो मुझे भी पता है ना कौन काम कर रहा है, कौन नहीं काम कर रहा है, कौन सिफारशी है और कौन सा मेहनती है, ये तो उन्हीं को छांटना है, उन्हीं को अलग करना है।
आपको लगता है कि कभी ये बदलाव हो सकता है, हाईकमान के समझ में आ जाएगा या फिर ऐसे ही चलता रहेगा?
देखो भाई साहब, नहीं आएगा तो हमारे देहाती में कहावत है, कबूतर आंख बंद कर ले तो बिल्ली देखना बंद नहीं कर देती। अगर जो कबूतर ये सोचे मैंने आंख बंद कर ली, मुझे बिल्ली नहीं दिखाई दे रही, पर बिल्ली को तो कबूतर देख रहा है। बदलाव नहीं लाओगे तो आप ऐसे बदल जाओगे, कोई ढूंढ ही नहीं पाएगा आपको।
नीरज जी, आपने हमारे साथ बातचीत की है और आपने हरियाणा के Best MLA को सुना, कांग्रेस के विधायक हैं, Best MLA तो चुने गए हैं, लेकिन दर्द है, दुखी है कि कांग्रेस हाईकमान इनकी सुध नहीं लेता है। मतलब जो भी इनके चुनकर आए विधायक, जो भी नेता, उनकी सुध ही नहीं लेता है। संगठन में कुछ हो नहीं रहा है, हरी झंडी हाईकमान से मिलती नहीं। अगर ऐसा चलता रहा तो फिर पंजाब जैसा हाल हो सकता है, कोई रोक ही नहीं सकता।
आपने इस पूरी बातचीत को सुना है, आपको ये बातचीत कैसी लगी या विधायक साहब जो बोल रहे हैं उस पर आपके क्या विचार हैं, कमेंट करके हमें जरूर बता दीजिएगा। शेयर कर दीजिएगा इस मसले को ताकि तमाम लोग अपनी राय दे सकें। जो कांग्रेसी हैं, नेता, वर्कर, वो लोग भी अपनी राय दे सकें। और अगर आप चाहते हैं कि ग्राउंड रिपोर्ट सही आप लोगों तक पहुंचे तो फिर आपने इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो जरूर कर लेना है ताकि जो हमारी अगली वीडियो, अगले मसले, अगले अच्छे इंटरव्यू आप लोगों तक पहुंच सके। धन्यवाद, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राम राम।